स्वागत है आपका एक बार फिर। हमारे दर्शकों के ढेरों खत और ईमेल्स हमें मिल रहे हैं। आपके सवालों के जवाब आप तक पहुंचाने के लिए इस कड़ी से हमने एक नए सेगमेंट की शुरुआत की है, सवाल आपके। और आज के इस सवालों का जवाब दे रहे हैं हमारे एक्सपर्ट Kishor Kale.
आइए लेते हैं हमारा पहला मेल जो कि शुभम चौधरी ने इंदौर से किया है। सर, शुभम का ये सवाल है कि चार साल के कोर्स के लिए उन्होंने सात लाख के लोन लिए थे। अभी उनका कहना है कि पर सेमेस्टर उनको दस हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप मिलने वाला है। अभी वो ये स्कॉलरशिप के पैसे कहाँ इन्वेस्ट करे कि उसको एजुकेशन लोन चुकाने में मदद हो। तो सवाल ये है कि ये जो दस हज़ार की स्कॉलरशिप है वो कहाँ निवेश करे कि ताकि वो पूरी तरह से एजुकेशन लोन चुका पाए।
शुभम जी, आपने अभी बताया कि आप चार साल के लिए ये आपको स्कॉलरशिप मिलने वाली है और टोटल हर सेमेस्टर मतलब चार साल की आठ सेमेस्टर के टोटल दस हज़ार के हिसाब से अस्सी हज़ार रुपये आपको टोटल मिलने वाले हैं। अब अस्सी हज़ार रुपये के निवेश को आप अगर निवेश करके सात लाख रुपए का लोन अगर चुका चुकाना चाहते हैं तो ऐसा तो होगा नहीं, लेकिन आप अपने लोन को कंसिडरेबली अगर इस अस्सी हज़ार को प्रॉपरली इन्वेस्ट कर दोगे तो कंसिडरेबली आप कम कर पाओगे। अब मेरा ये आपको सलाह है कि आप सबसे पहले ये अस्सी हज़ार रुपये जो है इसको जैसे जैसे ये आपको मिलते जाएंगे वैसे वैसे डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड्स में इन्वेस्ट करते जाइए, क्योंकि इनकम टैक्स में सेक्शन एटी ई के तहत जब आप नौकरी शुरू कर दोगे और अपना लोन कंप्लीट कर ईएमआई चुकाना शुरू कर दोगे तो आपको that's eighty ई के तहत आपको डिडक्शन मिलना शुरू हो जाएगा और ये आपकी उस समय जो इनकम टैक्स है उसे कंसिडरेबली कम करेगा। तो मेरा ये आपसे कहना होगा कि आप वो एटीई के डिडक्शन के लिए इस लोन को आप बाद में चुकाइए और अपना जो स्कॉलरशिप है उसे प्रॉपर तरीके से लॉन्ग टर्म के लिए, लंबी अवधि के लिए आप डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड्स में निवेश करना शुरू कर दीजिए।
सर, अगला सवाल है ज्ञानेंद्र कुमार से जो कि दिल्ली के रहने वाले हैं। उनकी उम्र 22 साल के हैं और महीने के इनकम उनका बारह हज़ार है। अभी उनका सवाल ये है कि बारह हज़ार रुपये में वो कैसे कहाँ निवेश कर सकते हैं?
ज्ञानेंद्र जी, आपकी आमदनी बारह हजार है लेकिन आपकी उम्र भी बाईस साल की ही है, तो मैं तो आपको ये कहूंगा कि सबसे पहले आप ये काम कर लीजिए कि आप अपने लिए एक Term Insurance खरीद लीजिए, जिसका प्रीमियम आपको 25 लाख का Term Insurance अगर आप लोगे तो उसका प्रीमियम साढ़े तीन हजार रुपये से लेके चार हजार सात सौ के बीच में कहीं भी आपको मिल जाएगा। इस उम्र में थोड़ी सी रिस्क तो ले ही सकते हैं, तो डेफिनेटली मैं तो आपको ये कहूंगा कि थोड़ी सी रिस्क लीजिए और लंबे अवधि के लिए 10 से 15 सालों के लिए एक अच्छी सी एसआईपी 2000 या 3000 रुपए की डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड में करिए और देखिए कि आपके संपत्ति में कैसा इजाफा होता है।
सर, हमारा आखिरी सवाल है उमेश चरण जी से, जो कि सीआरपीएफ में एक कांस्टेबल है। उनकी एक तीन साल की बेटी है और उनका मंथली इनकम है तेईस हज़ार रुपये। उन्होंने एक लाख रुपए का एफडी किया हुआ है और उसके अलावा उन्होंने पचास हज़ार रुपये का एलआईसी किया हुआ है। अभी उनका ये सवाल है कि अपनी बेटी की शादी और एजुकेशन के लिए, लिए वो कहाँ निवेश करें। साथ में ये जानना चाहते हैं कि वो Mutual Funds में कैसे निवेश करें।
उमेश जी, आपने जो एलआईसी पॉलिसी ली, ली हुई है, मेरी ये राय है कि आप जल्द से जल्द 40 से 45 लाख रुपए तक का एक टर्म प्लान, Term Insurance आप जरूर ले लीजिए। बच्चों के भविष्य के लिए आपने 1 लाख रुपए की एफडी करके रखी है, लेकिन वो पर्याप्त नहीं है। बच्चों के भविष्य के लिए, अपने बेटी के एजुकेशन के लिए आप एक 2000 रुपए की एक एसआईपी कर लीजिए डाइवर्सिफाइड इक्विटी Mutual Fund में, जिससे आपको अगले 15 सालों में अराउंड 12 से 15 लाख रुपए आप आसानी से जमा कर पाएंगे। अपने बेटी के शादी के लिए जो आज से अराउंड 21 साल के बाद होगी, उसके लिए आप 1000 रुपए की एसआईपी किसी भी अच्छे डाइवर्सिफाइड Mutual Fund में शुरू कर दीजिए, ताकि आप उसके, अ, शादी के लिए अराउंड 17 से 18 लाख रुपए आसानी से जमा कर पाएंगे। आपको Mutual Fund के बारे में जानना है, Mutual Fund में निवेश करना ये मार्केट रिलेटेड होने के कारण उसमें रिस्क जरूर होती है, लेकिन अगर आप 10 या 15 सालों के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो ये रिस्क आसानी से आप कम कर सकते हैं।